Youtuber और बिग बॉस ओटीटी दो के विनर elvish yadav की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रहीं। एक बार फिर उन्हें दिल्ली पुलिस ने Summon भेजा है। उन पर 500 Crore की धोखाधड़ी वाले ऐप घोटाले में शामिल होने का आरोप है। न सिर्फ Elvish, इस बार दिल्ली पुलिस ने कई जाने माने चेहरों को नोटिस भेजा है। इसमें Laughter Queen Bharti Singh, YouTuber Abhishek Malhan, Harsh Limbachiyaa, Lakshya Choudhary, Purav Jha, Adarsh Singh, Dilraj Singh Rawat समेत कई सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और यूट्यूबर्स शामिल हैं। बता दें, दिल्ली पुलिस ने एक बड़े Scam का भांडाफोड़ किया है, जिसकी जांच दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की आईएफएसओ यूनिट कर रही है। मामला है हाईबॉक्स नाम के एक ऐप में धोखे से निवेश करवाने का। इस मामले का मास्टरमाइंड गिरफ्तार हो चुका है। गिरफ्तार आरोपी, जिसकी पहचान जे शिवराम के रूप में हुई है, उसने इस हाईबॉक्स एप्लीकेशन के जरिए करीब तीस हजार लोगों को ठगा है। आरोपी के चार बैंक खातों में मौजूद 18 Crore रुपए भी सीज कर लिए गए हैं। आरोपी इस एप्लीकेशन में निवेशकों को गारंटेड रिटर्न देने का लालच देकर उनके साथ ठगी करता था। दिल्ली पुलिस को इस मामले में 500 से ज्यादा शिकायतें मिली थीं। तकरीबन 500 Crore रुपए की धोखाधड़ी होने की बात सामने आई थी। आरोपी ने निवेशकों को जमा की गई रकम पर एक परसेंट से लेकर पाँच परसेंट तक का दैनिक ब्याज देने का वादा किया था। कई सोशल मीडिया Influencers और यूट्यूबर्स ने इस ऐप को प्रमोट किया था, जिसके चलते उन्हें भी अब पूछताछ के लिए बुलाया गया है।